जिला लाहौल स्पीति में बीती रात से रुक रुक कर बारिश और बर्फबारी का क्रम जारी है। पिछले दिनों हुए बर्फबारी से खेत खलियान अभी भी बर्फ से ढके हुए हैं और फिर से हो रही बर्फबारी से घाटी में बिजाई कार्य में देरी हो रही है और कड़ाके की ठंड पड़ रही है। न्यूनतम तापमान अभी भी माइनस चार से दस डिग्री सेल्सियस नीचे चल रहा है। पिछले दिनों हुए भारी बर्फबारी से घाटी की सड़कों से बर्फ हटाने का कार्य युद्ध स्तर पर जारी है, लेकिन खराब मौसम व बर्फबारी से बीआरओ के मिशन स्नो क्लियरेंस पर असर पड़ रहा है। एक माह से बंद पड़ी निगम की बस सेवा का ट्रायल आज से होना था, जो बर्फबारी के चलते प्रभावित हुआ है।
बर्फबारी का सिलसिला जारी है। कुछ क्षेत्रों में बारिश भी हो रही है। इस बर्फबारी और बारिश में घाटी में जनजीवन एक बार फिर से प्रभावित हुआ है। आज हिमाचल पथ परिवहन निगम की बस सेवा जो एक माह से बंद पड़ी हुई थी, भारी बर्फबारी के कारण बसों का ट्रायल होना था, लेकिन खराब मौसम और बर्फबारी से ये कार्य भी प्रभावित हो सकता है। वहीं दूसरी ओर मनाली, केलंग, दारचा लेह सड़क खोलने का कार्य बीआरओ ने युद्ध स्तर पर जारी रखा था, लेकिन बीती रात से हो रही बर्फबारी से वो कार्य भी काफ़ी प्रभावित हुआ है। वहीं घाटी की कई संपर्क सड़कें जो अभी अवरुद्ध है, लोक निर्माण विभाग द्वारा इसे खोलने का प्रयास जारी है, लेकिन ये जो बर्फबारी हो रही है इससे उसमें विलंब हो रहा है। वहीं दूसरी ओर अब जो है घाटी में कुछ क्षेत्रों में बिजाई का सीज़न भी आरंभ होने वाला था, लेकिन बारिश और बर्फबारी से इसमें भी विलंब हो सकता है। दूरदर्शन समाचार के लिए केलंग लाहौल स्पीति से कुंदन शर्मा।